तो हेलो एवरीवन, आज से मैं एक न्यू मानवा को स्टार्ट करने वाला हूँ, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसके मैंने एक से चार चैप्टर पढ़े थे, जो मुझे बहुत अच्छे लगे थे तो सोचा क्यों ना मैं इसे एक्सप्लेन कर दूँ। और अगर आपने इस मानवा को पहले देख रखा है तो भाई तुम्हारे पास काम धंधा नहीं है क्या? तुम सब बस मेरी वीडियो देखा करो। ओके तो स्टार्ट करते हैं। कहानी की स्टार्टिंग में हम जियांग को देखते हैं, जिसे कुछ लोगों ने रस्सी से बाँध कर लटकाया हुआ था, और उसके नीचे पिंजरे में कुछ ज़ॉम्बीज जैसे दिखने वाले लोग थे। तभी वहाँ पर खड़ी एक लड़की कहती है, जियांग, अब तुम्हारे सभी दोस्त मर चुके हैं, तुम्हें नहीं लगता अब तुम्हारे लिए लाइफ बहुत ही मीनिंगलेस है। ये सुनकर जियांग कहता है, ये सब मेरी वजह से हुआ है, नहीं तो आज मेरे सभी साथी ठीक होते, और तुम एविल लड़की, तुम तो एक दर्दनाक मौत डिजर्व करती हो। ये सुनकर वो लड़की अपने बीएफ के पास जाते हुए कहती है, तुम उसे देख रहे हो, वो फिर से मेरे ऊपर गुस्सा हो गया। तब वो इंसान कहता है, चलो अब इसे धीरे धीरे टॉर्चर करते हैं। फिर वो कहता है, और जियांग तुम्हारा thanks, तुम्हारे कारण हमें कुछ महीनों का खाना मिल चुका है, जिस वजह से अब हम कुछ महीने आराम से रह सकते हैं और इजिली सर्वाइव कर पाएंगे। ये बोलते ही वो आदमी रिमोट का बटन प्रेस कर देता है, जिस कारण जियांग डायरेक्ट जाकर उस पिंजरे में गिरता है और नीचे गिरते ही ज़ॉम्बी उसे नोच नोच कर खाने लगते हैं। तब जियांग दर्द से चिल्लाते हुए सोचता है, जिंग और ली, अगर मुझे एक और चांस जिंदा रहने को मिला तो मैं तुम्हें तुम्हारी कर्मों की सजा जरूर दूंगा। तभी उसकी अचानक से आंखें खुलती है, उसके सामने एक लड़की खड़ी होती है जो कहती है, जियांग तुमने प्रॉपर्टी में मेरा नाम क्यों नहीं लिखा, क्या तुम मुझसे प्यार भी करते हो? दूसरी तरफ जियांग कंफ्यूज होते हुए सोचता है, ये क्या हो रहा है, कहीं मैं वापस से पैदा तो नहीं हो गया? एक मिनट, क्या मैं ज़ॉम्बी अटैक से पहले वाले टाइमलाइन में आ गया हूँ? पिछली लाइफ में जिंग ने मेरी सभी प्रॉपर्टीज को अपने नाम पर कर लिया था, ऊपर से मुझे मरने के लिए भी छोड़ दिया था, और जब ज़ॉम्बी अटैक हुआ था उसमें लाखों लोग मारे गए थे। उस टाइम मैंने अपने स्किल और अपने दोस्तों की मदद से एक ऐसी जगह को बनाया जहां हम सेफ रह सकते थे, मगर किसने सोचा था ये जिंग हमसे हेल्प मांगते हुए आएगी। और जैसे ही हमने इस पर दया करके गेट ओपन कर दिया और उसे अंदर आने का परमिशन दे दिया, वैसे ही ये दुश्मनों को एंटर करवा देगी हमारे सेफ जगह पर, और उसके बाद ये मेरे चार लाख येन भी ले जाएगी। जिंग उसके सामने खड़ी होकर कह रही होती है, क्या तुम मुझे सुन भी रहे हो? तब वो सोचता है ये कितना इवल है, मगर मुझे अभी सोच समझ कर काम करना पड़ेगा। ये सब याद करके जियांग उसे गेट से बाहर धक्का दे देता है और बाहर आकर जिंग सोचती है, इस जियांग को क्या हो गया अचानक से, ये तो मेरे आगे पीछे घूमा करता था। दूसरी तरफ जियांग टाइम और डेट देखते हुए सोचता है, अब मेरे पास सिर्फ ग्यारह महीने बचे हैं, मुझे ज़ॉम्बी अटैक होने से पहले सभी चीजों की तैयारी करनी होगी। तभी उसे एक स्क्रीन टाइप का कुछ दिखता है जिस पर लिखा होता है, ज़ॉम्बी अटैक में अब सिर्फ एक महीना बचा हुआ है, उससे पहले तुम्हें ये सभी लेवल कंप्लीट करना होगा और तुम्हें एक साल के खाने का सप्लाई इकट्ठा करना होगा, और इसके बदले तुम्हें टेन पॉइंट्स मिलेंगे, जिसके बदले तुम सिस्टम में कुछ फीचर्स को यूज कर पाओगे। ये देखकर जियांग सोचने लगता है, आखिर इस रिवार्ड पॉइंट के बदले मुझे क्या मिलेगा, आखिर ये सिस्टम क्या देगी। तब वो देखता है उसे बीस पॉइंट्स में फिजिकल पावर बढ़ाने वाला ऑप्शन मिल सकता है और दो पॉइंट में फार्मिंग के टूल्स का सप्लाई मिल सकते हैं और टेन पॉइंट्स में प्रोटैगनिस्ट सप्लाई मिलेगा। फिर वो याद करता है कैसे वो पिछले लाइफ में एक एक रुपए बचाता था ताकि वो जिंग को ब्राइट ड्रेस दिला सके, और जिसकी वजह से वो कुपोषण का शिकार भी हो गया था। वो ढंग से खाना भी नहीं खाता था ताकि वो पैसों को बचा सके। फिर वो एक फूड ऑर्डर ऐप देखते हुए सोचता है, अब तो एक महीने में ज़ॉम्बी अटैक होने वाला है, इसलिए क्यों ना उससे पहले मैं कुछ खाना खा लूँ। और उसके बाद वो बहुत सारे टेस्टी टेस्टी खाना ऑर्डर करता है, जिसे खाते हुए उसे ऐसा फील होता है जैसे उसके पास बहुत सी एनर्जी आ चुकी है। तभी वो नोटिस करता है उसके बाद जिंग की दोस्त का कॉल आता है। ये देख कर वो सोचता है, क्या उस एविल लड़की ने अपने दोस्त को सब बातें बता दी? और जैसे ही वो कॉल रिसीव करता है, वैसे ही उसकी दोस्त चीखते हुए कहती है, तुम जिंग को ऐसे कैसे ट्रीट कर सकते हो? वो तो बस चेक करना चाहती थी तुम उससे प्यार करते भी हो कि नहीं। अगर तुम उसे अभी प्रॉपर्टी नहीं दोगे तो कब दोगे? अब तुम्हारी उससे शादी होने वाली है, है ना? वो तुम्हें टेस्ट कर रही थी मगर तुम उसमें भी फेल हो गए। और अगर तुम जिंग को मनाना चाहते हो तो, तो यहाँ पर प्रॉपर्टी उसके नाम करके और एक मिलियन कैश लेकर आ जाओ, तब मैं उससे बात कर सकती हूँ तुम्हारे बारे में, नहीं तो तुम्हारा ब्रेकअप हो जाएगा। ये सुनकर जियांग चिल्लाते हुए कहता है, तुम अपने आप को समझती क्या हो जो मुझे टेस्ट करने चली, अब यहाँ से दफा हो जाओ। ये कहते हुए वो कॉल को कट कर देता है और उसके बाद चैन की सांस लेकर सोचने लगता है, अब वो जमीन का इंतजाम कहाँ से करे। अगर जमीन होगा तभी तो शांति से रह पाएगा ज़ॉम्बी अटैक के बाद भी। फिर वो सोचता है, मुझे एक ऐसी जगह चाहिए जहाँ मैं अपना माहौल बना सकूँ जो हर चीज से सेफ हो और साथ ही साथ वो नदी के किनारे होना चाहिए। फिर वो वहाँ से जाने लगता है। तभी एक लड़की उसे ग्रीट करते हुए पूछती है, हेलो सर, क्या आप यहाँ पर प्रॉपर्टी रेंट करने आए हैं या फिर खरीदने? तब जियांग कहता है, नहीं मैं यहाँ आया हूँ। तभी अचानक से वहाँ पर उस लड़की का मैनेजर आता है जो उससे कहता है, वहाँ जाकर हेल्प करो, अभी बहुत सारे बॉक्सेस को साइड करना है। तब वो लड़की कहती है, मैनेजर जू, मुझे अभी एक क्लाइंट से डील करना है। तब वो कहता है, निंग क्या तुम भूल गई जो मैंने सिखाया था तुम्हें? तुम्हें अपना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है और मैं जो बोलूंगा वही तुम्हें करना है। फिर वो जियांग को देखते हुए कहता है, इसके जैसा भिखारी एक टॉयलेट पेपर भी नहीं खरीद सकता और तुम घर की बात कर रही हो, क्या यही तुम्हारा क्लाइंट है? ये सुनकर जियांग कहता है, क्या तुम मुझे नीचे दिखा रहे हो? जिस पर वो इंसान कहता है, मैं तुम्हारे जैसा कुत्तों को उसकी औकात दिखा रहा हूँ, अगर तुम एक टॉयलेट भी खरीद लोगे तो मैं तुम्हारा शिट खाने को तैयार हूँ। लिटरली भाई वो कह रहा है, मैं तुम्हारा टट्टी खाने को तैयार हूँ। ये सुनकर जियांग उसकी तरफ गुस्से में देखने लगता है और कहता है, ठीक है फिर मैं तुम्हारे लिए फ्रेश शिट तैयार करता हूँ। फिर वो अपना कार्ड निकालते हुए कहता है, मिस मैं यहाँ घर रेंट या सेल करने नहीं आया, बल्कि मैं यहाँ पर एक लैंड खरीदने आया हूँ। ये सुनकर आसपास के लोग कहते हैं, क्या इसे पता भी है आजकल की लैंड की कीमत कितनी है, लगता है बहुत ही अमीर है। तब निंग कहती है, वेलकम सर, मैं आपको कुछ लैंड्स की डिटेल बताती हूँ। ये देखकर मैनेजर कहता है, बोलने का तो कोई भी बोल सकता है और पेमेंट के टाइम पता चलेगा इसकी औकात कितनी है। और दूसरी तरफ निंग जियांग को कुछ पेपर डिटेल्स देते हुए कहती है, अभी इतनी प्रॉपर्टी अवेलेबल है, आप एक बार इसे देख लीजिए, फिर मैं आपको डिटेल्स बताती हूँ। तब जियांग कहता है, इसकी कोई भी जरूरत नहीं है, मैं आपको अपनी रिक्वायरमेंट्स बताता हूँ, अब देख कर बता दो मेरे लायक कोई लैंड है कि नहीं। ओके फिर मुझे एक ऐसा लैंड चाहिए जो माउंटेन्स और रिवर के नजदीक हो, खास तौर पर ऐसे रिवर के पास जो बहता हुआ हो, ट्रांसपोर्ट की दिक्कत ना हो और आसपास कुछ फैक्ट्रीज और बिल्डिंग्स हो। ये सुनकर निंग कहती है, एक मिनट आप मुझे सोचने दो। तभी वहाँ मैनेजर आते हुए कहता है, ईस्ट में एक ऐसी प्रॉपर्टी है शायद इसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से तब निंग कहती है, मैनेजर, आपको पता है ना, वहाँ पर सभी लैंड पर जितनी भी फैक्ट्री बनी है, उसका काम बीच में ही रुक जाता है। क्या आप चाहते हो मैं अपने क्लाइंट के साथ एक ऐसा लैंड बेचूं जिसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला? तब मैनेजर कहता है, ये इंसान यहाँ पर लैंड खरीदने नहीं, बल्कि टाइम पास करने आया है। तुम्हें इसके रिक्वायरमेंट से पता नहीं चला? तब जियांग पूछता है, क्या ईस्ट वाला लैंड सही में मेरे रिक्वायरमेंट्स में पड़ता है? तब वो लेडी कहती है, यस सर, मगर वहाँ पर जितनी भी फैक्ट्री स्टार्ट हुई है, उनका काम बनने से पहले ही रुक गया था। डिटेल्स को देखते हुए जियांग कहता है, ये लैंड तो मेरे हिसाब से परफेक्ट है, मैं यहाँ पर वायर्स लगा सकता हूँ ज़ॉम्बी से बचने के लिए। ऊपर से वहाँ फैक्ट्रीज भी स्टार्ट नहीं हुई है, जिससे लैंड का प्राइस बहुत ही कम होगा। फिर वो कहता है, ठीक है, मुझे ये लैंड चाहिए, क्या हम अभी कॉन्ट्रैक्ट बनाकर साइन कर दे? तब निंग पूछती है, सर, क्या आप सही में वो लैंड खरीदना चाहते हो, जहाँ अभी तक फैक्ट्री बनकर तैयार भी नहीं है? तब जियांग कहता है हाँ बिल्कुल, आप कॉन्ट्रैक्ट बना दो, उसके बाद मैं पेमेंट कर देता हूँ। वैसे भी कोई इंतज़ार कर रहा है शिट खाने का। ये सुनकर मैनेजर को बहुत गुस्सा आता है, मगर वो कुछ भी बोल नहीं पाता और जियांग के पेमेंट करते ही मैनेजर अपना सर पकड़ते हुए सोचता है, कोई इंसान अपना पैसा ऐसे प्रॉपर्टी पर कैसे वेस्ट कर सकता है? तब जियांग उसके पास जाते हुए कहता है, मैंने पेमेंट भी कर दिया है, क्या अब तुम तैयार हो अपना परफॉर्मेंस देने के लिए? अगर मुझे तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा लगा तो मैं तुम्हें कुछ पैसे भी दे दूँगा। फिर जियांग वहाँ से जाने लगता है, मगर वहाँ पर खड़े कुछ लोग उसकी वीडियोस बनाने लगते हैं और मैनेजर को शिट खाने के लिए बोलने लगते हैं। अब जियांग जाते हुए सोचता है, मैंने लैंड तो ले लिया, अब बचा हुआ है फ़ूड और सप्लाई, वो भी एक साल का, अब मैं ये कैसे करूँ? लैंड तो मैंने ब्राइड वाले मनी से खरीद लिया। तभी उसे जाते हुए वही इंसान देख लेता है तो स्टार्टिंग में जिंग के साथ मिलकर जियांग को ज़ॉम्बीज के सामने फेंक दिया था। उसे देखकर वो सोचता है, आखिर ये यहाँ क्या कर रहा है? फिर वो आगे बढ़ जाता है, जहाँ वही लोग मैनेजर को शिट खाने पर मजबूर कर रहे थे। तब वो चिल्लाते हुए पूछता है, तुम सब क्या कर रहे हो? अब ये सीन यहीं कट होता है। अब हम जिंग को देखते हैं, जिसके पास उसी आदमी ली का कॉल आता है, जो उससे कहता है, तुम्हें पता है जियांग आज यहाँ पर आया था और उसने कुछ प्रॉपर्टी भी खरीदा है। ये सुनकर जिंग हैरान हो जाती है। फिर वो कहता है, मुझे लगा था उसने जो ब्राइट के लिए पैसे इकट्ठा किए थे वही उसने यूज किए हैं। ये सुनकर वो चिल्लाते हुए कहती है, उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे पैसों को हाथ लगाने की? तब ली कहता है, गुस्सा होने से अच्छा जाकर उससे पता करो आखिर क्या चल रहा है। तब जिंग कहती है, इसमें पूछने वाली क्या बात है, वो हमेशा मेरे पैसों को यूज करता है, अब मैं उसे ऑनलाइन एक्सपोज कर दूँगी। दूसरी तरफ़ जियांग सोच रहा था, घर बनाने और फूड सप्लाई खरीदने के लिए बहुत से पैसों की जरूरत पड़ेगी, मैं उन्हें कहाँ से लेकर आऊँ? तभी वहाँ पर जिंग और उसकी दोस्त आ जाती है, जिसे देखते हुए जियांग पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? जिंग आते ही पूछती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे पैसों को हाथ लगाने की? तब जियांग गुस्सा होते हुए कहता है, आखिर तुम किस चीज की बात कर रही हो? तब वो कहती है, मुझे पता है तुमने ब्राइड मनी से लैंड ले लिया है, वो ब्राइड मनी मेरा था, मेरा, समझे? तब वो कहता है, ये तुम क्या बकवास कर रही हो, मेरे पास बहुत से पैसे हैं, मैंने तुम्हारे पैसों को हाथ तक नहीं लगाया, तुम्हें क्या लगता है मुझे तुम्हारे और ली के अफेयर के बारे में कुछ भी नहीं पता? ये सुनकर जिंग मन ही मन सोचती है, इसे मेरे और ली के बारे में कैसे पता चला? फिर वो उन्हें घर से निकाल देता है। तब उसकी दोस्त उन्हें शांत करवाते हुए कहती है, शांत हो जाओ, हो सकता है तुम्हारे दोनों के बीच कोई गलत फहमी हो गई हो, कपल्स के बीच तो यह होता ही रहता है। तब वो कहता है, ये कोई गलत फहमी नहीं है, बल्कि इसका उस बुढ़े ली के साथ अफेयर चल रहा है, अब तुम्हें जहाँ जाना है जाओ, मगर तुम मेरे आंखों के सामने मत दिखना।
ये सुनकर जिंग वहाँ से जाते हुए सोचती है, आखिर इसे पता कैसे चला? हम दोनों जब भी रूम्स बुक करते थे, तब हम ध्यान रखते थे, कोई हमें ना देखे। फिर उसकी दोस्त पूछती है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? क्या तुम्हारा सही में उस बुढ़े ली के साथ अफेयर चल रहा है? तब वह कहती है हाँ हमने बस एक दो बार होटल बुक किया था। ये सुनकर उसकी दोस्त परेशान होते हुए कहती है, अब तो सिचुएशन हाथ से बाहर निकल चुका है, अब चलो घर चलकर कुछ सोचते हैं। फिर उसकी दोस्त ईवल सा फेस बनाते हुए सोचती है, अब तुमने जियांग के साथ अपना रिलेशन खराब ही कर लिया है तो अब मैं पीछे नहीं हटने वाली हूँ। आखिरकार मैं तुम्हारी बहन जो हूँ। अब हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं, जहाँ जियांग अपने फैक्ट्री वाले लैंड के पास जाकर उसे देखते हुए पूछता है, ये कितने दिन में रिनोवेट हो जाएगा? तब वो इंसान कहता है, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें यहाँ बुलेट प्रूफ ग्लासेस लगाने हैं, थिक स्टील से सभी चीजें बनाना है और बुलेट प्रूफ डोर भी चाहिए, लेकिन आप ये सब किस चीज के लिए बनवा रहे हैं? ये सुनकर जियांग कहता है, आपको ज्यादा कुछ क्वेश्चन पूछने की जरूरत नहीं है, आप बस ये बताइए कितना टाइम और पैसे लगने वाले हैं। तब वो इंसान कहता है, ये काम एक महीने में नहीं होने वाला। तब जियांग कहता है, मुझे ये बात नहीं सुनना, अगर आप नहीं करोगे तो मैं किसी और को ढूंढ लूंगा। तब वो कहते हैं, मगर वर्कर्स की लाइफ भी तो इस पर डिपेंड करती है, वैसे काम तो हो जाएगा मगर पैसे ज्यादा लगने वाले हैं। तब जियांग उससे उसका प्राइस पूछता है। तब वो कहता है, आपको पता ही है एक महीने में काम कंप्लीट करने के लिए वर्कर्स को दिन रात काम करना होगा। तब जियांग कहता है, बीस मिलियन काफी रहेंगे ना? ये सुनकर वो कहता है, हाँ मगर पाँच मिलियन डिपॉजिट मिल जाता तो हम काम स्टार्ट कर देते। ये सुनकर जियांग कहता है, एक हफ्ते के अंदर पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये सुनकर वो इंसान मान जाता है। तभी उसके पास जिंग की दोस्त आकर जियांग का हाथ पकड़ लेती है और उसे प्यार से कहती है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ये देखकर जियांग मन ही मन सोचता है, पिछले लाइफ में इसने और जिंग ने मिलकर मेरी फैमिली की पूरी प्रॉपर्टी हड़प ली, मैं इस लाइफ में इन दोनों से बदला जरूर लूंगा। फिर वो पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तब वो कहती है, क्या तुमने यही लैंड खरीदा है? वैसे यहाँ का सीनरी बहुत ही अच्छा है, क्या तुम यहाँ पर विला बनाने की सोच रहे हो? ये सुनकर जियान उसे अपने से दूर करते हुए कहता है, मैं यहाँ कुछ भी बनाऊँ तुम्हें इससे क्या मतलब? ये देखकर वो मन ही मन सोचती है, आखिर इसे हुआ क्या है, आज ये बहुत ही अजीब बिहेव कर रहा है। पहले जब मैं इसे टच करती थी तब ये ब्लश करने लगता था और इसका हार्ट बीट भी बढ़ जाता था, मगर आज कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। फिर जियांग वर्कर्स को बताने लगता है, गेट को और एक्सपेंड करो। उसे ऐसा करते हुए देखकर उसे ऐसा करते हुए देखकर वो गुस्से में सोचती है, अब ये जिंग को पसंद नहीं करता और अगर ये मुझे पसंद करने लगा तो ये पूरी प्रॉपर्टी मेरी होगी। अब हम जियांग को देखते हैं जो घर आकर कुछ डॉक्यूमेंट्स को देखते हुए सोच रहा था, मैंने घर को लोन पर रख दिया है जिससे मुझे सिर्फ तीन मिलियन वॉन मिले हैं, जो कंस्ट्रक्शन के लिए काफी नहीं है। मुझे अब कोई रास्ता ढूंढना होगा पैसे कमाने का। एक मिनट, अभी ज़ॉम्बी अटैक होने वाला है। अगर मैंने एक ही घर बहुत सारे लोगों को लोन पर दे दिया तो कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अब सिर्फ एक ही महीना बचा हुआ है। तभी उसके गेट को कोई नॉक करता है। ये सुनकर वो सोचता है वो ओल्ड मैन वापस से आ गया। फिर वो बताता है, मेरे नीचे वाला नेबर एक ओल्ड मैन है जो कि फर्स्ट और सेकंड फ्लोर खरीद चुका है और अब वो मेरा थर्ड फ्लोर भी खरीदना चाहता है, मगर मैं इस घर को अपने शादी के बाद यूज करने वाला था, इसलिए मैंने बार बार इसे सेल करने से मना कर दिया था।
इसने हर टाइप का बेकार काम किया है, जिससे मैं तंग आकर ये घर इसे बेच दूँ। फिर वो अपना गेट खोलता है, तब ओल्ड मैन उस पर चिल्लाते हुए कहता है, क्या तो फिर से कल क्लबिंग करने गया था? तब जियांग भी चिल्लाते हुए बताता है, वो कल दस बजे ही सो गया था, ना कि कहीं क्लबिंग करने गया था। अब आप इसे बंद कर दो, मुझे पता है आप मेरा घर खरीदना चाहते हो और अब मैं आपको ये जगह बेचने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर ओल्ड मैन खुश हो जाता है। फिर जियांग उसे बताता है उसकी एक कंडीशन है, वो इस घर को बेचने के बाद भी कम से कम छह महीने के लिए इसमें रहेगा, जब तक उसका न्यू घर नहीं बन जाता, और उसे अपना न्यू घर बनवाने के लिए पाँच मिलियन चाहिए, इसलिए आपको मुझे वो पैसे एडवांस देना होगा। फिर वो कहता है अगर आपको ये कंडीशन नहीं माननी तो आप यहाँ से चले जाओ। तब ओल्ड मैन कहते हैं ठीक है, मगर मुझे तुम्हारे साइन चाहिए होंगे कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर। तब जियांग कहता है कॉन्ट्रैक्ट की चिंता करने की जरूरत नहीं है आपको, मैं साइन करने के लिए तैयार हूँ। फिर वो मनी मन सोचता है ओल्ड मैन, अब तुम अपने इसी घर में मरने के लिए तैयार रहो। अगर इस ओल्ड मैन ने पाँच मिलियन दे दिए और पहले के तीन मिलियन दोनों मिलकर मेरे पास टोटल आठ मिलियन हो जाएंगे। सबसे पहले मुझे सिस्टम का टास्क कंप्लीट करके रिवॉर्ड लेना चाहिए। अब हम जियांग को सुपर मार्केट में देखते हैं, जहां वो एक साल के खाने का सप्लाई इकट्ठा कर रहा था। उसे ऐसा करते हुए देखकर लोगों को लग रहा था ये पागल हो चुका है, तभी तो इतना सारा सामान खरीद रहा है। फिर जियांग सभी सामान को लेने के बाद वो सबसे पहले सिस्टम से एपोकलिप्स बॉक्स को अनलॉक करता है, जिसे अनलॉक करते ही उसके पास एक रिंग आ जाती है। इस रिंग में कोई भी सामान रखने से वो चीज खराब नहीं होगा, क्योंकि रिंग के अंदर जो टाइम है वो सेम रहता है और टाइम कभी भी चेंज नहीं होता। इस कारण उस स्पेस के अंदर रखा हुआ सभी सामान बिल्कुल फ्रेश रहेगा। तभी वहाँ पर स्टोर का मैनेजर कुछ ऑफिसर के साथ आता है, जो आते ही कहता है कौन यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। उसे देखकर जियांग सोचता है इसका नाम टैंग है, जो कि स्कूल में सभी वीक बच्चों को बुली किया करता था। हमारे स्कूल में काफी ज्यादा विवाद हुए थे, मुझे पता नहीं था मैं इस तरह से इससे टकरा जाऊंगा। फिर टैंग उससे कहता है तुमने जहाँ से सामान लिया है वहीं पर उसे रख दो। तब जियांग कहता है टैंग ये तुम क्या कर रहे हो, क्या तुम अभी भी वीक लोगों को बुली करते हो? मैं तो यहाँ पर सामान खरीदने आया हूँ, क्या तुम अपने कस्टमर को ऐसे ट्रीट करते हो? फिर टैंग कहता है उन सामान के पैसे अभी पे करो, नहीं तो तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा होगा। अब काउंटर पर लोगों को बिल निकालने में एक घंटे लग जाते हैं। तब टैंग उनसे जाकर पूछता है टोटल कितना हुआ। तब वो कहते हैं फिफ्टी सिक्स थाउजेंड प्लस युआन। तब टैंग मशीन आगे करते हुए कहता है जल्दी से पेमेंट करो। तब जियांग भी बड़े स्टाइल में कार्ड स्वाइप करते हुए पैसे पे कर देता है। ये देखकर टैंग वहाँ से जाने लगता है। तब जियांग उसे रोकते हुए कहता है तुमने काफी रूड वे में मेरे से बात किया था, इसलिए मेरे से अभी के अभी माफी मांगो, नहीं तो मैं ये पूरा सामान अभी वापस कर दूंगा। ये सुनकर टैंग चिल्लाते हुए कहता है तुम कुछ ज्यादा ही नहीं बोल रहे। ये सभी मामला देखकर वहाँ पर खड़े लोग भी जियांग के फेवर में बोलने लगते हैं और सभी चीजों को रिकॉर्ड भी करने लगते हैं। तब जियांग कहता है अभी माफी मांगो, अगर तुम्हारा माफी सिंसियर होगा तो मैं इससे दस गुना सामान खरीदूंगा। ऐसा करो मशीन लेकर आओ, मैं तुम्हें अपने कार्ड का बैलेंस दिखाता हूँ। तब टैंग उसके अकाउंट का बैलेंस देखकर शॉक्ड हो जाता है। फिर जियांग उसे माफी मांगने के लिए कहता है। अब ये सुनकर तो टैंग को उससे माफी मांगना ही पड़ता है। तब जियांग जाते हुए कहता है आगे से इस बात का ध्यान रखना। तब टैंग पूछता है तुम इतना सारा सामान क्यों खरीद रहे हो? जियांग कहता है इससे तुम्हारा क्या मतलब, मेरा मन है मैं कितना भी सामान खरीदूं। तब टैंग कहता है तुम्हें और ज्यादा सामान चाहिए तो सुपर मार्केट काफी नहीं रहेगा, बल्कि तुम्हें होलसेलर्स को कांटेक्ट करना चाहिए। ये सुनकर जियांग उसकी तरफ देखते हुए कहता है तुम सुपर मार्केट में काम करते हो, इसका मतलब तुम होलसेलर को भी जानते होंगे, है ना? तब टैंक कहता है, तुम्हें जी याद है? वो एक होलसेलर है। फिर वो जी को कॉल करके बताता है, उसने उसके लिए कस्टमर ढूंढा है। ये सुनकर जियांग सोचता है, ये दोनों अभी भी टच में रहकर बिज़नेस कर रहे हैं। अब तक इन दोनों ने कितना प्रॉफिट कमा लिया होगा। अब हम टैंग और जियांग को बाहर देखते हैं। तभी वहाँ पर एक कार बहुत ही स्पीड से आती है, जिससे टैंग लगभग उसे टकरा ही गया था। ऐसा लग रहा था जैसे वो कार उसे ठोक देगा। अब हमें पता चलता है उस कार में कोई और नहीं बल्कि जी होता है, जो कि एक होलसेलर है। उसके कार से उतरते ही टैंग उसे जियांग के बारे में बताता है और कहता है, ये हमारा क्लासमेट हुआ करता था। तब जी जियांग के ऊपर स्मोक फेंकते हुए कहता है अच्छा ये वही जियांग है। फिर वो जियांग के हुडी को देखते हुए कहता है, ये फेक ब्रांड का है। मुझे उन लोगों से सख्त नफरत है जो गरीब होते हुए अपने आप को अमीर दिखाने की कोशिश करते हैं। तब जियांग कहता है, ब्रांड के बारे में मुझे नहीं पता, मैंने तो इसे स्ट्रीट से लिया था। फिर वो टैंक का सिर पकड़ते हुए कहता है, क्या तुमने मुझे इसी क्लाइंट के बारे में बताया था? क्या तुम मेरा टाइम वेस्ट करना चाहते हो? फिर वो उसे लात मारता है। तब टैंक उसे बताने की कोशिश करता है कि ये सही में बड़ा क्लाइंट है। तब वो कहता है, मैं बिज़नेस में बहुत ही टाइम से हूँ, मैं बस देख कर ही बता सकता हूँ कि अमीर कौन है और गरीब कौन है। तब जियांग कहता है, तुम एक अनपढ़ इंसान हो, इसलिए शायद तुम्हें मेरा और समझ नहीं आ रहा। ये सुनकर जी उसका हुडी पकड़ते हुए पूछता है, तुमने क्या बोला? तब जियांग कहता है, मैंने बोला तुम लोगों को नीचे दिखाते हो। तब वो कहता है, तुमने मुझे अनपढ़ कैसे बोला? तब जियांग उससे पूछता है, क्या मैं तुम्हें गवार बोलूँगा तो तुम्हें चलेगा? तभी टैंक जियांग को बताता है, इसे अनपढ़ सुनना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए इन्हें मत बोलो। तब जी उसकी तरफ़ देखते हुए कहता है, अगर तुम्हें बोलना नहीं आता तो तुम चुप ही रहो। फिर वो जियांग की तरफ़ देखते हुए कहता है, अगर तुमने आज होलसेल में सामान नहीं खरीदा तो तुम अपने दो पैरों पर नहीं जाओगे। तब जियांग कहता है, तुम मेरे कॉलर पर से अपना हाथ हटाकर अपना अकाउंट नंबर बोलो। और उसके कुछ देर बाद ही जी के अकाउंट में मिलियंस डॉलर पहुंच जाते हैं। ये देखकर तो वो बंदा शॉक्ड हो जाता है। तब जियांग उसे बताता है, उसने अभी एक मिलियन एडवांस दिया है, उसे टोटल पाँच मिलियन का सामान लेना है और बाद में तुम्हें चार मिलियन मिल जाएंगे, इसलिए ट्रक लाकर सामान लोड करना स्टार्ट कर दो। फिर वह पूछता है, तुम्हें किस टाइप का सामान चाहिए? तब जियांग कहता है, rice, oil, salt, snacks, drink और कुछ भी खाने पीने का सामान। तब वो कहता है, मुझे फॉलो करो। और मन ही मन सोचता है, मैं इसे वो सामान दे दूंगा जो कुछ दिन में ही एक्सपायर्ड होने वाला है। चलो मुझे एक गधा तो मिला जो मेरे से एक्सपायर होने वाला सामान खरीद लेगा। फिर वो कुछ सामान दिखाते हुए कहता है, अगर तुम ये वाले लोगे तो मैं तुम्हें कम से कम दस परसेंट का डिस्काउंट दूंगा। तब जियांग कहता है, ये तो क्वालिटी पर ही डिपेंड करेगा कि तुम कितना डिस्काउंट दोगे। फिर जियांग सामान को देखते हुए कहता है, ये तो कुछ दिन में ही एक्सपायर्ड होने वाला है, तुम तो एक स्कैमर निकले। फिर जी उसे ऑफर देते हुए कहता है, अगर तुम कुछ दिन में एक्सपायर्ड होने वाला सामान लोगे तो मैं तुम्हें पचास परसेंट डिस्काउंट दूंगा, ये तुम्हें कैसा लगा? तब जियांग कहता है, मुझे उसकी जरूरत नहीं है, मेरे पाँच मिलियन सिर्फ अच्छी क्वालिटी के सामान खरीदने के लिए है। तुम्हारे पास जितने भी एक्सपायर होने वाले सामान है उनके लिए मेरे पास एक अलग ही प्लान है। फिर जी उससे पूछता है, कैसा प्लान? तब वो कहता है, मैं तुम्हारे एक्सपायर्ड होने वाले सभी प्रोडक्ट्स को ले लूंगा, मगर पेमेंट एक महीने बाद करूंगा। तब जी कहता है, मगर उस टाइम तक सभी प्रोडक्ट्स एक्सपायर्ड हो चुके होंगे, अगर तुम मुझे उस टाइम पे नहीं करोगे तो मैं क्या करूंगा? तुम्हें तो पता ही है ये सब एक्सपायर्ड होने वाले हैं, क्या तुम किसी टाइप का चैनल चला रहे हो? तब वो कहता है, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, मैं कोई चैनल नहीं चला रहा, बल्कि मैं खुद एक चैनल हूँ। फिर वो उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहता है, एक्सपायर होने वाले सामान तो क्या, जो एक्सपायर हो चुके हैं उनकी भी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, अभी तुम्हें कुछ टाइम में पता चल जाएगा। तब जी उससे पूछता है ऐसा क्या मतलब था। तब वो कहता है तुम ज्यादा मत पूछो, मैं तुम्हें एक एड्रेस भेज रहा हूँ, तुम वहाँ पर ये सामान पहुँचा दो। तब उसके पास एक कॉल आता है जो रिसीव करते हुए वो वहाँ से चला जाता है, ये कहते हुए कि ये सब सामान पहुँचा देना। उसे जाते हुए देखकर जी कहता है ये तो एक एवरेज फैमिली से बिलोंग करता है, फिर उसके पास इतने पैसे कहाँ से आए। अब हम उसी ओल्ड मैन को देखते हैं तो जियांग के पास पैसे लेकर आया था और कॉन्ट्रैक्ट देते हुए कहता है मैं तैयार हूँ इस कंडीशन के लिए। उसे देखकर जियांग सोचता है इसने घर तक नहीं देखा और फिर भी ये मुझे पैसा देने के लिए तैयार है, आखिर ये इस घर को खरीदने के लिए कितना डेस्परेट है। फिर वह उससे पूछता है आप इसे इतनी जल्दी क्यों खरीदना चाहते हैं। तब वो कहता है मेरी ग्रैंड डॉटर यहाँ शिफ्ट होने वाली है और इस एरिया में सिर्फ यही बिल्डिंग सेफ है, इसलिए मुझे तुम्हारा घर चाहिए ताकि यहाँ पर मेरी ग्रैंड डॉटर रह सके। ये सुनकर वो कहता है आपने तो सब सच्चाई बता दिया, आपको इसका डर नहीं है कि मैं इस घर का प्राइस बढ़ा दूंगा। तब ओल्ड मैन कहता है प्लीज ऐसा मत करना, ये पैसे मेरी दो जनरेशन की सेविंग है। फिर जियांग उससे कहता है आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं इसका प्राइस नहीं बढ़ाऊंगा। उसके बाद वो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देता है। ये देखकर ओल्ड मैन काफी ज्यादा खुश होता है। फिर वो कहते हैं मैं अब से तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करूंगा, इसलिए अब तुम आराम से अपने काम पर जा सकते हो। ये सुनकर जियांग सोचता है ये कितने ऑनेस्ट और काइंड है, ये आने वाले ज़ॉम्बी अटैक में ये और इनकी ग्रैंड डॉटर एक महीना भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगी। फिर वो उन्हें रोक कर उनका करंट एड्रेस पूछता है। अब हम जियांग को कंस्ट्रक्शन साइट पर देखते हैं जहां वहां के मैनेजर पूछते हैं बाकी का पेमेंट कब होगा। तब वो कहता है वो मैं कुछ टाइम में ट्रांसफर कर दूंगा, मगर अभी काम कैसा चल रहा है। फिर वो कहता है सत्तर से अस्सी परसेंट काम हो चुका है, तुम एक बार इस डोर और वॉल को देखो, ये पूरी तरह से सेफ है। तब जियांग उससे पूछता है वेयर हाउस का क्या हुआ। तब वो कहता है वो पूरी तरह से प्रिपेयर है। ये सुनकर जियांग डायरेक्ट जी को कॉल करता है। ये सुनकर जियांग डायरेक्ट जी को कॉल करता है और सभी चीजों को जल्दी से जल्दी डिलीवरी करने को कहता है। अब हम वेयर हाउस का सीन देखते हैं जहां सभी वर्कर्स खुशी-खुशी काम कर रहे थे क्योंकि सबको एक अच्छा अमाउंट मिला था काम करने के लिए। जियांग उन्हें गाइड करते हुए बता रहा था कौन सा सामान कहाँ रखना है और काम खत्म होने के बाद वो सभी चीजों को देखकर खुश हो रहा था। तभी वो देखता है सिस्टम में उसे बीस पॉइंट मिले हैं एक साल का खाना अरेंज करने के लिए। 20 पॉइंट मिलते ही उसके सिस्टम में न्यू बॉक्सेस ऐड हो जाते हैं जिसमें उसके पास माइंड आई ओपन हो जाता है, जिसके अंदर वो किसी का भी माइंड रीड कर सकता है जो उसके बारे में कुछ बुरा सोच रहा है या फिर उसे नुकसान पहुंचाना चाहता है। ये देखकर जियांग खुश होते हुए कहता है इसी की तो जरूरत थी मुझे। अब हम जियांग को एक ब्लैक मार्केट में देखते हैं जहां उसे ली दिखता है जो कि अपनी गर्लफ्रेंड मतलब जिंग के लिए कुछ एंटिक चीजें ले रहा था जो कि फेक थे। ये देखकर जियांग मन ही मन सोचता है जिंग बेकार में उल्लू बन रही है इन चीजों के लिए। फिर वो एक शॉप पर जाकर एक नाइफ देते हुए कहता है मुझे इससे भी शार्प नाइफ चाहिए। तब वो आदमी कहता है मैं यहाँ पर नाइफ को शार्प करने का काम करता हूँ, अगर तुम्हें नाइफ शार्प करवाना है तो खुद कर लो।
नहीं तो यहाँ से दफ़ा हो जाओ। ये सुनकर जियांग कहता है, ये सब इतने टफ नहीं है जितने मुझे चाहिए। तब वो आदमी गुस्सा होते हुए कहता है, क्या तुम यहाँ पर ट्रबल क्रिएट करने आए हो? तभी जियांग अचानक से उसके अकाउंट में दो लाख ट्रांसफ़र कर देता है। ये देखकर वो इंसान शॉक्ड होते हुए दूसरे इंसान को शॉप देखने को कहता है और जियांग को उसे फॉलो करने को बोलता है। फिर वो उसे कुछ गन्स दिखाता है, जिसे देखकर जियांग कहता है, मुझे ऐसी सस्ती गन्स नहीं चाहिए, बल्कि मुझे कुछ हैवी वेपन चाहिए। मुझे टोटल दो मिलियन का वेपन लेना है, इसलिए अच्छा वेपन दिखाओ। उसकी ये बातें सुनकर वो कहता है, आप हो कौन जो आपको इतना बड़ा ऑर्डर चाहिए? तब वो कहता है, मुझे अपने साथियों के लिए चाहिए, मैं तुम्हें पूरी डिटेल्स नहीं बता सकता। उसके बाद वो गेट बंद करते हुए कहता है, आप बिल्कुल सही जगह पर आए हो, मैं ये सब हैंडल कर लूँगा, आप बस लिस्ट बनाकर मुझे दे दीजिए, मैं आपके एड्रेस पर पहुँचा दूँगा। उसके बाद वो जियांग को बाहर छोड़ता है। तभी उसे वहाँ पर ली दिख जाता है, जो कहता है, मुझे उम्मीद नहीं था तुम ब्लैक मार्केट में दिखोगे। अब मुझे समझ आया तुम्हारे पास पैसे कहाँ से आ रहे हैं और तुम जिंग को आजकल इग्नोर कर रहे हो। क्या बात है, कहीं तुम्हारी फैमिली अमीर तो नहीं बन गई? उसकी ये सब बातें सुनकर जियांग सोचता है, अब टाइम आ चुका है माइंड आई का यूज़ करने का। फिर जियांग देखता है वो सेलर काफ़ी खुश है जियांग से। ये देख कर वो सोचता है ये अच्छे से काम कर रहा है। फिर वो कहता है, ली, तुमने इन्हीं चीप आइटम्स की मदद से जिंग को फंसाया था, है ना? ये सुनकर वो आदमी गुस्सा होने लगता है। फिर वो आदमी पूछता है, क्या आप इसे जानते हो? तब वो कहता है हाँ ये मेरा एनिमी है। तब वो कहता है, आप यहाँ से जाइए, मैं इसे संभाल लूँगा। ये सुनकर जियांग जाते हुए कहता है, ठीक है, मगर उसे जान से मत मारना, मेरे पास इसके लिए कुछ और प्लान्स भी है। उसके बाद वो आदमी अपने साथियों के साथ मिलकर उसे कुत्ते की तरह मारने लगता है। ऐसा होता देखकर ली मन ही मन ठान लेता है जियांग से बदला लेने का। और दो दिन बाद जियांग के पास सभी वेपन पहुँच जाते हैं और उसके साथ ही वो फ़िज़िकल पोशन अनलॉक कर लेता है, जो कि दो पॉइंट का था। उसके बाद वो उस पोशन को अपने अंदर इंजेक्ट कर लेता है और कहता है, एक नॉर्मल ह्यूमन का स्कोर पाँच होता है, अब मैंने दो ऐड कर दिया है तो मेरा फ़िज़िकल इनहेंस हो गया है पूरे चालीस परसेंट से। अब मेरे पास ज़्यादा स्ट्रेंथ है नॉर्मल ह्यूमन के मुकाबले। उसके बाद वो एक फ़िज़िकल इनहेंसमेंट पोशन भी इंजेक्ट कर लेता है। अब उसके पास सिक्सटी परसेंट एक्स्ट्रा एनर्जी है नॉर्मल ह्यूमंस के मुकाबले। उसके बाद वो एक स्टील के पाइप को उठाता है जो उसके हाथों के फोर्स से बेंड हो जाता है। उसके बाद वो उसे दीवार के साइड फेंकता है जिससे उसमें क्रैक आ जाते हैं। ये देखकर जियांग कहता है, अब मैं ज़ॉम्बी का सामना कर सकता हूँ बिना किसी डर के। ये वेपन्स जो मैंने मंगाए हैं वो ज़्यादा जगह नहीं लेंगे, इसलिए मुझे इन सभी को स्पेस रिंग में डाल देना चाहिए ताकि ये सभी वेपन सेफ़ रहे। उसके बाद वो सभी वेपन्स को अपने रिंग के अंदर डाल देता है और कहता है, कल फ़र्स्ट डे है ज़ॉम्बी अटैक का, अब मुझे और क्या करना चाहिए उससे पहले। तभी उसे उन ओल्ड मैन और उनकी ग्रैंड डॉटर का ख्याल आता है। ये सोचकर वो अब उन्हें इग्नोर ना करने का सोचता है। फिर वो कहता है, मैं उनके पास ज़ॉम्बी अटैक से बचने के लिए कुछ सामान भेज दूँगा। अब उनके ऊपर डिपेंड करता है वो ज़िंदा रह पाते हैं या नहीं। ये सब मैं उनके लिए इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उन्होंने इस घर को बिल्ड करने के लिए मुझे फंड दिया था। अब हम जियांग को देखते हैं जो उन्हीं ओल्ड मैन के घर पहुँच चुका था, जिसकी हालत देखकर वो समझ जाता है उन ओल्ड मैन के पास सही में पैसे नहीं थे।
अब वो अपने रिंग से बहुत सारे बॉक्सेस निकालता है, जिसमें खाने पीने के सप्लाई थे। फिर वो गेट नॉक करता है, वो डोर ओपन करते ही कहता है, मैं रेंट कल दे दूँगा। तभी वो देखते ये तो जियांग है। फिर वो पूछते हैं, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तब वो कहता है, आप पहले इन बॉक्सेस को अंदर रखवाने में मेरी हेल्प कीजिए। मैं बाकी की बातें बाद में समझाऊँगा। फिर वो सभी सामान अंदर रखवाने के बाद ओल्ड मैन कहते हैं, तुम यंग लोगों के पास तो बहुत ही एनर्जी होती है, आज पता चला। फिर जियांग कहता है, आपका घर तो बहुत सेफ़ दिख रहा है और आप मेरी बात ध्यान से सुनिए, अगर आप इन चीज़ों का अच्छे से यूज़ करोगे तो ये कम से कम छह महीने तक चलेगा। और कल से तभी उसकी नज़र एक फ़ोटो फ्रेम पर पड़ती है, जिसे देखते हुए कहता है, लिली। तब ओल्ड मैन कहते हैं हाँ मगर तुम्हें कैसे पता? क्योंकि मैंने तो इसका नाम नहीं बताया। फिर वो पूछता है, वो अभी कहाँ पर है? तब वो बताते हैं, वो घर वापस आ गई है स्कूल से, अब वो न्यू वाले घर में रहेगी। उसके बाद हम उसका स्कूल भी यहीं पर ट्रांसफ़र करवा देंगे। तभी जियांग को याद आता है, वो लिली से पहले भी मिल चुका है, जब ज़ॉम्बी अटैक स्टार्ट हुआ था, जहाँ वो रोते हुए बता रही थी, उसने अपने दादाजी को अकेले ही घर पर छोड़ दिया है। फिर वो सोचता है, मुझे याद है, लिली ने बताया था, उसके ग्रैंडफादर ने ही उसे पाला है। वो बहुत ही मेहनत से एक एक रुपए बचाकर उसे पढ़ाए थे, मगर ज़ॉम्बी अटैक में वो उसकी जान बचाते हुए मारे गए। फिर वो सोचता है, अब मैं इनकी जान ज़रूर बचाऊँगा, ताकि तुम्हें रिग्रेट ना हो। फिर वो कहता है, ओल्ड मैन, आप कल से मेरे घर में शिफ्ट नहीं हो रहे। ये सुनकर वो कहते हैं, क्या तुम अब वो घर मुझे नहीं दोगे? फिर वो कहता है, कल से ये दुनिया हेल बनने वाली है, अब ना ही आपका वो घर और ना ही लिली का एडमिशन इम्पोर्टेंट है। अब जल्दी से लिली को स्कूल से पिकअप कर लीजिए, मैं आपको एक सेफ़ जगह दूँगा रहने के लिए। तब वो कहते हैं, ये तुम क्या बोल रहे हो, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा। ये सुनकर वो परेशान होते हुए सोचता है, अभी ये बहुत ही ओल्ड हो गए हैं मेरी बातों को समझने के लिए। फिर वो अपने रिंग की मदद से उस घर की सभी चीजों को रिंग स्पेस में भेज देता है, जिससे पूरा घर खाली हो जाता है। ये देखकर ओल्ड मैन शॉक्ड हो जाते हैं। फिर वो कहता है, मेरे पास सुपर पावर है, मैं फ्यूचर देख सकता हूँ। अब आप लिली और अपने आप को बचाना चाहते हैं तो मेरे साथ चलिए, पहले आप बताइए उसका स्कूल कहाँ पर है। फिर वो जल्दी से ओल्ड मैन को कार से लेकर उसके स्कूल पहुँच जाता है, जहाँ वो पूछता है वो कौन से डॉम में है, आपको पता है? तब वो हाँ में जवाब देते हैं। अब हम स्कूल का सीन देखते हैं, जहाँ कुछ गर्ल्स लिली को बुली कर रही थी। तभी वहाँ पर ग्रैंडफादर आते हैं, जो परेशान होते हुए पूछते हैं, ये तुम सब क्या कर रहे हो मेरी लिली के साथ? तभी वहाँ पर कुछ बॉयज़ आते हैं, जो ओल्ड मैन को वहाँ से जाने के लिए कहते हैं, मगर वो वहाँ से नहीं जाते और उन्हें मारने की कोशिश करते हुए कहते हैं, क्या तुम्हारे माता पिता ने तुम्हें कुछ नहीं सिखाया? तभी एक बंदा उन्हें बैट से मारने की कोशिश करता है, मगर उसके मारने से पहले जियांग उस बैट को पकड़ लेता है। फिर वो उस बंदे को एक एक में ही दूर कर देता है। ये देखकर उसे साथी भी जियांग को मारने आते हैं, मगर वो एक एक करके सभी को कुत्ते की तरह धो देता है। ये देखकर वो पुलिस लड़की डरते हुए पूछती है, तुम्हें क्या चाहिए? फिर जियांग एक लड़की का बाल पकड़ते हुए कहता है, तुम्हें दूसरों का बाल पकड़ना पसंद है, है ना? उसके बाद वो एक नाइफ निकालता है, जिसे देखकर सब डर जाते हैं। फिर जियांग उसके बाल काट देता है। ये देखकर वो लड़की चिल्लाते हुए कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बालों को काटने की?
अब मैं तुम्हें बताती हूँ। तब जियांग कहता है, लंबे बाल तुम्हारे लिए सिर्फ़ बर्डन से ज़्यादा कुछ नहीं है, तुम्हें कुछ दिन में पता चल जाएगा कैसे तुम्हारे छोटे बाल तुम्हारी जान बचाएँगे। ये कहकर वो वहाँ से ओल्ड मैन और लिली को लेकर जाने लगता है, जहाँ ओल्ड मैन लिली को सभी बातें समझाने की कोशिश करते हैं कि कैसे कुछ दिनों में ही ये दुनिया हेल बनने वाली है। ये सुनकर लिली कहती है, मैंने आपको कितनी बार बोला है स्कैम कॉल्स पर बिलीव ना करने के लिए। उनकी ये बातें सुनते ही जियांग स्माइल करने लगता है और कहता है ग्रैंडपा को किसी स्कैमर ने नहीं बताया, बल्कि ये सभी इन्फॉर्मेशन उन्हें मैंने बताया है। ये सुनकर वो लड़की शॉक्ड होते हुए पूछती है, तुम हो कौन? फिर जियांग अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाता है। तब वो लड़की पूछती है, क्या ये दुनिया सही में खत्म होने वाली है? तब वो कहता है, मैंने तो ये स्टोरी बनाया था ताकि ग्रैंडपा आसानी से समझ सके, जो आने वाला है वो है एपोकलिप्स। ये सुनकर वो शॉक्ड हो जाती है। तब वो कहता है, ज़ॉम्बी अटैक स्टार्ट हो ही गया होगा, एक काम करो अपना फोन चेक करो, तुम्हें शायद वीडियोस में दिख जाए। फिर वो न्यूज देखती है जहाँ एक इंसान दूसरे को काट रहा था। फिर वो कहता है, कल ज़ॉम्बी अटैक का पहला दिन है, कल मैक्सिमम एरियाज में एक स्मोक फैल जाएगा, उसके बाद कुछ पॉपुलेशन ज़ॉम्बीज में बदल जाएगी और वो ज़ॉम्बीज बाकियों को इन्फेक्ट करना शुरू कर देगी। तुम यंग हो, तुम्हें तो पता ही होगा ज़ॉम्बी किसे कहते हैं। तब वो कहती है, हाँ, मगर इस बात पर बिलीव करना थोड़ा मुश्किल है। तब जियांग कहता है, कुछ दिन रुको, तुम्हें बिलीव हो जाएगा। तभी वो देखता है हर जगह कार ही कार्स होते हैं इमरजेंसी लेन को ब्लॉक कर देने के कारण। तभी एक कार आकर उसे हिट करने लगती है। ये देखकर ओल्ड मैन कहते हैं, ऐसा लग रहा है ये कोई अमीर इंसान है, इसलिए हमें उसे स्पेस देना चाहिए आगे जाने के लिए। और कुछ देर बाद ट्रैफिक क्लियर हो जाता है, जिससे वो लोग आगे जाने लगते हैं। तभी वही कार उन्हें फिर से हिट करने लगती है। ये देखकर जियांग भी उसे हिट करके वहाँ से तेजी में निकल जाता है। ये देखकर वो इंसान बाहर आकर पुलिस को कॉल करके उसके नंबर प्लेट का पता लगाने को कहता है। अब हम जियांग को देखते हैं जो अपने घर पर पहुंच चुका था। वो घर देखकर ओल्ड मैन शॉक्ड होते हैं। तब जियांग कहता है, ऐसा करो आप हल्का रेस्ट कर लो, क्योंकि कल से हर एक दिन मुश्किल होने वाला है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। ओके, तो कमेंट में बताओ कि ये एपिसोड आपको कैसा लगा और क्या मैं इसे कंटिन्यू करूँ। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।